नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan High Court stenographer भर्ती परीक्षा 6 अप्रैल 2021 की द्वितीय पारी में आए stenographer टेस्ट के बारे में। यहाँ मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि stenographer टेस्ट में आज आप लोगों से कौन सा पैराग्राफ पूछा गया था और किस किस तरीके की शब्दावलियाँ उस पैराग्राफ में आई थी। ये काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट था क्योंकि बच्चों को शब्दावलियाँ समझ नहीं आ रही थी और उसी को लिखने में उन्हें प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं बताती हूँ कि किस तरीके का पेपर था। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आज के पेपर में तीन पैराग्राफ आप लोगों से डिक्टेशन में लिखवाए गए थे और तीनों जो पैराग्राफ थे उनका जो टॉपिक था वो जमानत पर था, यानी कि जमानत से संबंधित पैराग्राफ आज के पेपर में पूछा गया है। तो चलिए मैं अब आपको बताती हूँ पैराग्राफ वाइज, यानी कि हर एक पैराग्राफ में आप लोगों से क्या लिखवाया गया था डिक्टेशन में। अगर मैं पैराग्राफ नंबर वन की बात करूँ तो यहाँ पर माननीय उच्च न्यायालय ने जमानत के बारे में जो बातें कही है और जो भी आदेश दिए हैं उनके बारे में था। और दूसरा अगर बात करूँ तो ज़मानत कोर्ट के विवेक पर निर्भर करती है, इस बारे में पहला पैराग्राफ दिया गया था। उसके बाद में अगर पैराग्राफ नंबर टू की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि पैराग्राफ नंबर टू में व्यक्ति के गुण और अवगुण को देखकर ही जमानत की जाती है, इस पे बेस्ड कुछ न्यायिक शब्दों के साथ में भरा हुआ ये पैराग्राफ था। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बार-बार बोला है कि बच्चों को सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो सिर्फ इसी में आ रही है कि उन्हें वर्ड समझ में नहीं आते या सुनाई नहीं देते, कभी वो वर्ड्स को कुछ और समझ लेते हैं और कुछ और ही लिख देते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो गलतियाँ हो रही है वो वर्ड्स को समझने में ही हो रही है। और इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है न्यायिक शब्दावलियों पर, और हर वीडियो में मैं आपको अंत में न्यायिक शब्दावलियाँ भी बताती हूँ कि किस तरीके की शब्दावलियाँ आप लोगों से पूछी जाने की संभावना है। तो आप प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें जिससे आपको पता चल सके कि आज के वीडियो में या फिर आज के एग्ज़ाम में न्यायालय से संबंधित कौन-कौन सी शब्दावलियाँ पेपर में पूछी गई थी। अगर बात करें पैराग्राफ नंबर तीन के बारे में तो पैराग्राफ नंबर तीन भी जमानत से संबंधित ही था। धारा 45 के प्रावधानों के बारे में पैराग्राफ नंबर तीन था और दंड प्रक्रिया संहिता में जमानत में के अंदर क्या कहा गया है उससे संबंधित पैराग्राफ नंबर तीन था। तो ये तो हुई बात हमारे स्टेनो के एग्ज़ाम की या फिर स्टेनो में जो डिक्टेशन आ रहा है उसकी। अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट शब्दावलियों के बारे में जमान जो जमानत से रिलेटेड है।
तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारी शब्दावलियाँ लिख दी हैं। अब मैं एक एक को डिक्टेट कर देती हूँ। पराक्रम्य विलेख, चेक अनादरण, उभय पक्ष कारान, अभिलेख, परिप्रेक्ष्य, मनन, अवलोकन, हस्तलेख, विशेषज्ञ, पत्रावली, न्यायिक दृष्टांत, परिवादी, अभियुक्तगण और अधिवक्ता। तो ये सारे जो डिक्टेशन के वर्ड्स हैं ये इंपॉर्टेंट है, आगे वाले एग्जाम्स में भी ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो आप इनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लें। I hope आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें for more such videos. And thank you so much for watching the video.